Hello everyone, we will read today the poem The Road Not Taken. It is written by Robert Frost. Two roads diverged in a yellow wood. यहाँ पर पोइट बता रहे हैं कि एक बार वो जंगल में जा रहे थे और वहाँ पर जो ट्रीज़ की लीव्स थी वो येलो थी क्योंकि ऑटम सीजन था। And sorry I could not travel both. वहाँ पर टू रोड्स डिवाइडेड थी और उन्हें इस बात का दुख था एंड बी वन ट्रैवलर, क्योंकि वो अकेले ट्रैवलर थे और रोड्स टू थी तो वो दोनों रोड्स पर ट्रैवल नहीं कर सकते थे। लॉन्ग आई स्टूड, इसीलिए वो वहाँ पर खड़े रहे and look down one as far as I could, और वो तब तक उस रास्तों रास्ते को देखते रहे जब तक उनकी निगाह उनकी वो रास्ता दिखता रहा उन्हें। To where it went in the undergrowth, जब तक वो रास्ता जो है अंडर ग्रोथ में जाके कर्व होके अंडर ग्रोथ में जाके नहीं छिप गया, यानी अंडर ग्रोथ मीन्स श्रब्स या घास वगैरह में जाके वो हिडन नहीं हो गया, तब तक वो उस रास्ते को देखते रहे। देन टुक द अदर, अब वो यहाँ पॉइंट बताते हैं, इसीलिए उन्होंने दूसरे रास्ते को सिलेक्ट किया। एज जस्ट एज फेयर, वो भी उतना ही फेयर था। And having perhaps the better claim, और ये रास्ता उन्हें पोइट के लिए ये बेटर ऑप्शन था। बिकॉज इट वाज ग्रासी, क्योंकि ये ग्रासी था, एंड वांटेड फियर, और इस रास्ते पर लोग कम चले थे। Though as for that the passing there, और जैसे ही वो उस रास्ते पर आगे बढ़ रहे थे, and had warned them really about the same. और यहाँ पर अब आके पोइट सोचते हैं कि अरे ये रास्ता तो पहले जैसा ही है, यानी कि दोनों रास्ते अब उन्हें सेम लग रहे थे। And both that morning morning equally lay in leaves no step had trodden black. यहाँ पर पोइट बताते हैं कि उन्हें दोनों ही रास्ते एक जैसे ही दिख रहे थे, दोनों पर ही लीव्स थी और अभी कोई ज़्यादा लोग उन पर चलकर नहीं गए थे, इस वजह से ब्लैक यानी कि वो जो लीव्स थी वो अभी ब्लैक नहीं हुई थी। मतलब जब लोग जब ज़्यादा नहीं चलेंगे तो इट मीन्स वो जो लीव्स से कवर था रास्ता, तो इसलिए लोग ज़्यादा नहीं चले थे वहाँ पे। Oh I kept the first for another day. अब यहाँ पर पोइट बता रहे हैं कि उन्होंने जो दूसरा रास्ता है वो किसी और दिन के लिए रख लिया। Yet knowing how way leads on to way, अब साथ ही साथ ये भी सोच रहे हैं कि जैसे वो आगे बढ़ रहे हैं तो भाई उस रास्ते के बाद दूसरा रास्ता आएगा। I doubted if I should ever come back, और साथ ही साथ उन्हें ये भी डाउट है कि क्या वो कभी इस रास्ते पर दोबारा चलकर आ पाएंगे, यानी पहले रास्ते जो उन्होंने छोड़ दिया है किसी और दिन के लिए, क्या वो कभी वापस उस रास्ते पर आ पाएंगे। I shall be telling this with a sigh. अब यहाँ पर पोइट बता रहे हैं somewhere ages and ages hence, यानी फ्यूचर में वो कभी अपनी इस स्टोरी को बड़ी आह, बहुत ही आह भर के वो सुना रहे होंगे कि two roads diverged in a wood, कि एक बार वो अपनी स्टोरी सुना रहे होंगे कि भाई एक बार जंगल में टू रोड्स जो हैं डिवाइडेड थी और उन्होंने एक रोड को एक रोड को सिलेक्ट किया था जो कि कम लोग उस पर चलकर गए थे और उसी की वजह से उनकी लाइफ में डिफरेंस आया था। Thank you.